हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल banshidhar fashion point में, और मैं आप सभी का दोस्त वीरू सिंह जाट। जैसा कि मैं आज बताने आया हूं आपको कि मेरे पास है इंडस्ट्रियल मशीन का एक टेबल जिसे हमें करना है असेंबल। तो उसे हम कैसे करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस टेबल को हमें असेंबल कैसे करना है। इसके सारे नट, इसकी सारी फिटिंग्स हम इस वीडियो में जानेंगे और बहुत ही ईजी तरीके से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसे किस तरीके से हमें असेंबल करना है। तो दोस्तों हमने ले ली है हमारी प्रिय कैंची। सबसे पहले हम काटेंगे ये वाला डिशक्याऊं और हम इस पन्नी को काटेंगे क्योंकि पन्नी की पैकिंग काफ़ी खतरनाक दी गई है, तो हम सीधे इसे कट कर देंगे इस तरीके से। नई नई चीज़ की पन्नी काटने में जो मज़ा है ना दोस्तों, उसकी बात ही कुछ अलग है। पूरा टेप से पैकिंग हुई रहती है इसकी, तो हम इस तरीके से इसे कट कर लेते हैं। तो देखिए मैंने इसे पूरा कट कर लिया है और इसकी पन्नी हम निकाल देते हैं। ये हमारा पैकेट खुल चुका है इस तरीके से। अब हम इसे पलटा देते हैं इस तरीके से। ये हमने पलटा दिया और जो हमारा ये वाला हिस्सा है इसे भी हम कुछ इस तरीके से कट कर देते हैं ऐसे। तो हम इस तरीके से इसे कट कर लेते हैं। ये हमने कर लिया पूरा बॉक्स कट। तो बॉक्स में देखिए हमें इस तरीके से चीज़ें मिलती हैं। ये देखिए बॉक्स की फिनिशिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और जो इसकी पैकिंग थी वो भी काफ़ी अच्छी है और साथ में जो ये पटिए की क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अदर मशीनों से इसका पटला मुझे बहुत ही अच्छा लगा। ये देखिए एकदम फिनिशिंग में है ये पटला। अब हम इसके ये निकाल लेते हैं एक साइड में ऐसे, और देखिए इसमें ये आता है और ये सारी चीज़ें आती हैं। और इसमें हमें नट बॉक्स, नट के लिए एक पूरा बॉक्स मिलता है जिसमें पूरी नट रखे हुए हैं। तो चलिए हम स्टेप बाय स्टेप इसे लगाते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इस तरीके से आती है, इन पे कुछ थोड़ा हल्का हल्का डेंट आ जाता है और ये बहुत पैकिंग में आती है। तो आपको इस तरीके से कोई भी रबर का गुटका लगेगा वो आपको ऐसा रखना है और हथौड़ी की मदद लगेगी और उसे इस तरीके से मारना है। तो जैसे ही आप मारोगे तो ये निकल जाएगा। आप चिपका रहता है ये, क्योंकि पेंट वगैरह लगाते हैं तो चिपका रहता है। तो हम इसे लूज़ कर लेते हैं दोनों साइड का। ये भी कुछ इसी तरीके से है। तो हम इस पर ऐसा रबर रखते हैं और इसे लूज़ करने की कोशिश करते हैं। देखिए इस तरीके से ये निकल जाता है। और इसमें अब हम नट लगाएंगे। नट का जो हमारा बॉक्स था, देखिए इसमें पूरे नट दिए गए रहते हैं। कौन से नट, बहुत सारे मतलब नट है इसमें। तो हम नट लगाते हैं इसमें कि छोटे बड़े सारे साइज़ के नट है। तो हमारे जो ये वाले नट है हम इसे इसमें लगाएंगे। तो अब हम आ जाते हैं पास में। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं ये नट हमें इधर लगाना है और ये नट काफ़ी इजी तरीके से लग जाते हैं। और ये मशीन हमारी जापानीज़ मशीन है, मतलब ये टेक्नोलॉजी जापान की है। हमें नट इस तरीके से लगाना है तो तीनों नट हम इस तरीके से लगा लेते हैं। और हम इस तरीके से एक स्क्रू ड्राइवर का यूज़ करेंगे जो कि रिंग पाना होता है और साथ में दो पाने ऐसे भी होना चाहिए। तो रिंग पाने की मदद से हम बहुत ही अच्छी तरीके से इन नटों को पैक कर लेंगे। मगर आपको इस स्टैंड की साइज़ अपनी हाइट के हिसाब से रखना है तो इसे फुल रखिए, और अगर आपकी हाइट कम है तो इसे थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए, क्योंकि स्टैंड की जो हाइट है वो अपने हिसाब से हम एडजस्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम इसे फटाक से अच्छी तरीके से लगा लेते हैं। हमें इन नटों को काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट करना चाहिए, क्योंकि यह स्लिप हो गए तो आपको मशीन नीचे जाने की दिक्कत आ सकती है। और ये नट काफ़ी अच्छी तरीके से रहते हैं और ये स्क्रू में से स्लिप नहीं होते हैं, तो हम इस पर फुल जोर लगा के टाइट कर सकते हैं। तो स्टैंड को हम कुछ इस तरीके से तैयार कर रहे हैं। तो मशीन के स्टैंड को हमने कुछ इस तरीके से तैयार कर लिया है। ये एक साइड का है, अब हम इसे साइड में रख देते हैं और दूसरे स्टैंड को भी फटाक से तैयार कर लेते हैं। तो हमने देखिए दूसरा स्टैंड भी तैयार कर लिया है और इस स्टैंड को हम इस तरीके से खड़ा करेंगे और इसमें हम ये वाला हिस्सा जो है वो लगा देंगे जहाँ पर डाइसन लिखा हुआ है।
इस हिस्से को हमें इस तरीके से लगाना है और इसमें भी उसी प्रकार के स्क्रू लगेंगे। आपको एक जन की और मदद लगेगी, अपने हाथ से करने की कोशिश मत करिएगा, एक जन की हेल्प ले लीजिएगा। और हम पानी की मदद से इसे भी टाइट कर लेते हैं। इसमें भी दो नट होते हैं, दोनों नट को आपको बढ़िया तरीके से टाइट करना है। ये देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से टाइट हो जाते हैं। इनकी पोजीशन बराबर मिलाइए और नट बहुत इजी तरीके से टाइट हो जाएंगे। और रिंग पाने की मदद से आप इस तरीके से इसे टाइट करिए। तो दोस्तों हम दूसरी तरफ का भी कुछ इसी तरीके से टाइट करेंगे। जो हमारे दूसरी तरफ का पैर है हम देखिए उसे इस तरीके से रखेंगे और हम इसे सेट करके इस तरीके से नट की पैकिंग दे देंगे। तो देखिए नट की पैकिंग, देखिए नट की पैकिंग कुछ इस तरीके से दिखती है। बहुत ही आसानी से आप नट की पैकिंग दे देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो काफ़ी आसानी होती है हमें नट की पैकिंग देने में। और ये हमारा चौदह नंबर का पाना होता है जो कि रिंग पाना होता है। बहुत आसानी से हम इन नटों की पैकिंग दे देते हैं और बहुत ही आसानी से हम इन नटों की पैकिंग कर देते हैं। तो देखिए हमने कितनी आसानी से इन नटों की पैकिंग कर ली है। और इन नटों को जैसा कि मैंने आपको अभी तक के बताया है, आपको बेहतरीन तरीके से टाइट करना है, पूरी ताकत लगा के टाइट करना है, क्योंकि ये लूज़ नहीं पड़ना चाहिए। पूरा जोर मशीन का इन नटों पर ही आता है, तो काफ़ी अच्छी तरीके से इन्हें टाइट करिएगा। और यह वीडियो देखने के बाद आप बड़ी ही आसानी से अपने घर पे इस मशीन के स्टैंड की पैकिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया तो। तो देखिए हम इस तरीके से इसे टाइट करते हैं। चौदह नंबर का पाना काफ़ी अच्छी तरीके से इन नटों पे सेट होता है। तो देखिए मैंने बहुत अच्छी तरीके से इन नटों को टाइट कर लिया है। ये देखिए चौदह नंबर का हमारा पाना था। अब देखिए हम ऊपर आ जाते हैं स्टैंड के। स्टैंड टाइट होने के बाद कुछ इस तरीके से दिखता है और हम उसे इस तरीके से पलटा देते हैं। अब हमें इसे कैसे फिक्स करना है वो जान लेते हैं। देखिए ये जो हमारा फुट पैडल का पट्टी है उसे इस तरीके से रखना है और इसमें भी हमें इस तरीके से नट दिए गए रहते हैं। तो ये नटों को हम इस तरीके से ही टाइट करेंगे जैसे हमने अभी तक के सारे नटों को किया है और बड़ी आसानी से हम इन नटों को टाइट कर लेते हैं। रिंग पाने की मदद से यह काम काफ़ी आसान हो जाता है। नॉर्मल पाने से थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, मगर रिंग पाने की मदद से बहुत आसानी से यह काम हो जाता है। तो देखिए हम कितनी आसानी से इन नटों को टाइट कर रहे हैं।
देखिए हमने काफ़ी अच्छी तरीके से इसको टाइट कर लिया है। अब दूसरे नट को भी काफ़ी आसानी से हम देखिए कितनी अच्छी तरीके से फुल टाइट कर रहे हैं। तो हमने फुट पैडल का जो पट्टी है उसे बड़ी ही आसानी से टाइट कर लिया है। अब हम इस स्टैंड को जो हमारा टेबल का पटला है उस पे हम टाइट करेंगे। तो उसे किस तरीके से टाइट करना है वो मैं आपको बड़ी ही आसानी से समझाता हूँ। तो देखिए हम इस तरीके से इसे रख लेंगे और ये नट हम इसे लगाएंगे। तो हमें ये नट लगाना है। तो देखिए हम पहले टेप की मदद से लें देखेंगे हमें इस पट्टी को तीन इंच पर रखना है। तो हमें गैप आना चाहिए तीन इंच का और यहाँ से हमें साढ़े चार इंच का गैप आना चाहिए। तो हम देखिए इसे इस तरीके से फिक्स कर लेते हैं, एक निशान लगा लेते हैं इस तरीके से। अब ड्रिल की मदद से हम इसमें एक छोटा सा छेद करेंगे, ना कि बड़ा छेद करेंगे। देखिए छोटा सा छेद करेंगे इस तरीके से। ड्रिल को अंदर तक के नहीं जाने दीजिएगा, नट का एक छोटा सा हिस्सा ही इसमें होना चाहिए। इस तरीके से हम नट रख देंगे और नट को हथौड़ी की मदद से कुछ इस तरीके से ठोक के फिक्स कर देंगे। आप चाहो तो स्क्रू ड्राइवर की मदद से भी टाइट कर सकते हो और पानी की मदद से भी टाइट कर सकते हो। हमें इस तरीके से नट ठोकने की आदत है तो हम बड़ी आसानी से ये नट ठोक लेते हैं। इसे भी देखिए हमने जो उस तरफ की पट्टी को सेट किया था तीन इंच का, वही सेट हम इधर भी करेंगे। तीन इंच का आगे पीछे नहीं होना चाहिए। परफेक्ट तरीके से हम इसमें नाप दे देते हैं और बड़ी आसानी से हम इसे फिक्स कर देते हैं। अब यहाँ पर भी हम ड्रिल करेंगे छोटा सा, ये देखिए, और जो हमारा नट है वो बड़ी आसानी से यहाँ फिक्स कर देंगे जैसा कि हमने उधर किया था। तो देखिए हमने हथौड़ी की मदद से इसे बराबर फिक्स कर दिया है और इसे आप कुछ से भी फिक्स कर सकते हैं जैसा मैंने आपको पहले बताया, और ये काफ़ी अच्छी तरीके से फिक्स हो जाता है। अब हम दूसरे साइड पे आ जाते हैं और यहाँ पर नाप लगा के देखते हैं कि हमारा ये जो हिस्सा है साढ़े चार इंच पर आ रहा है कि नहीं। हमें बराबर ये हिस्से को भी साढ़े चार इंच पे रखना है और ड्रिल की मदद से वैसा ही छोटा छेद करना है और यहाँ पर नट को इस तरीके से रखना है और हथौड़ी की मदद से इसे पैक कर देना है। आप हथौड़ी की मदद से भी पैक कर सकते हैं और नॉर्मल पानी की मदद से भी पैक कर सकते हैं। तो हम इसे इस तरीके से फिक्स कर लेते हैं। दूसरे साइड से भी हम नापेंगे कि हमारा जो हिस्सा है कितना आ रहा है और इस तरीके से हम इधर भी नापेंगे कि हमारा जो हिस्सा है साढ़े चार इंच पे आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि ये आगे पीछे नहीं होना चाहिए, बराबर हमें इसे लगाना है। तो हम इसे परफेक्टली फिक्स कर देते हैं और ये हमारा स्टैंड आधे से ज़्यादा तैयार हो चुका है। अब हम लगाते हैं यहाँ पर ड्रॉच। तो ड्रॉच लगाने के लिए हमें कुछ इस तरीके से बारीक बारीक नट दिए गए रहते हैं और ये पन्नी में आ जाते हैं। ड्रॉच को हमें इस तरीके से पैक करना है, दो उंगली से नापना है इधर से और दो उंगली से इधर से नापना है। तो हम इस तरीके से ड्रॉच को फिक्स कर लेंगे।
तो देखिए दोस्तों, हम नट को कुछ इस तरीके से फिक्स करेंगे। नट हम इसे बराबर रखेंगे और देखिए इसे हमने इस तरीके से रख लिया है। इसे दो दो उंगली की मदद से हम इसमें गैप दे देंगे और इसे इस तरीके से परफेक्ट रख के सीधा इसमें भी हम ड्रिल की मदद से छोटे-छोटे छेद कर देंगे। तो देखिए हमने इसमें छोटे-छोटे छेद कर दिए और ये काफ़ी अच्छी तरीके से हम ड्रिल की मदद से इनमें छोटे-छोटे छेद कर देते हैं। तो देखिए हम इसका कचरा झाड़ देते हैं और इसे इस तरीके से रख देते हैं। इन नटों को हमें हथौड़ी से नहीं ठोकना है, इन्हें हमें हाथ की और स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट करना है। तो हम इन्हें इस तरीके से रखते हैं, स्क्रू ड्राइवर लेते हैं और इसे ताकत लगाकर इस तरीके से टाइट कर देंगे। तो ये काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट हो जाएंगे क्योंकि ये फाइबर का है। अगर गलती से हमारी हथौड़ी इधर-उधर गई तो ये फाइबर का हिस्सा टूट जाएगा। तो हम काफ़ी अच्छी तरीके से इनके नट टाइट कर रहे हैं और काफ़ी इजी तरीके से ये नट टाइट हो जाते हैं। तो देखिए हम लास्ट वाला नट भी कुछ इधर इस तरीके से टाइट कर देते हैं। इस पट्टी में हमें तीन नट लगाने होते हैं, दोनों साइड इसी तरीके की पट्टी लगेगी और ये हमारा ड्रॉच फिक्स हो जाएगा। तो देखिए हमने इसे काफ़ी अच्छे तरीके से फिक्स कर दिया है एक साइड से और ये मजबूती से लग चुका है। अब हमने दूसरी तरफ का भी फिक्स कर दिया था और ये देखिए कितनी आसानी से स्मूदी, स्मूथ तरीके से अंदर बाहर हो रहा है। अब हम आ जाते हैं फुट पैडल की तरफ। तो फुट पैडल में कुछ इस तरीके से क्लिपें दी गई है और ये क्लिपों को हमें इस तरीके से टाइट करना है। देखिए तो देखिए इस तरीके से हम पानी की मदद से इन नटों को टाइट करते हैं क्लिप की। इसे भी काफ़ी अच्छी तरीके से मजबूती से टाइट करना है। और देखिए ये जो हमारी फुट पैडल की प्लेट है इसे हमें इस तरीके से रखना है और ये वाला हिस्सा भी इधर इसी तरीके से लगाना है। इन दोनों हिस्सों में एक एक लॉक बना होता है, तो आपको फुट पैडल के प्लेट में भी एक होल होता है, उसमें मिलाकर इस तरीके से लगा देना है और इसे फिक्स कर देना है। तो हम इसी तरीके से पानी की मदद से इसे पैक कर देते हैं, जो कि बहुत ही आसानी से पैक हो जाता है। इसे ज़्यादा भी लूज़ नहीं रखना है और ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है और बढ़िया तरीके से पैक कर देना है। देखिए इस तरीके से हम इसे पैक कर देते हैं और एक बार कंफर्म कर लेते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से ये पैक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो हमारा ये आधे से ज़्यादा हिस्सा पैक हो चुका है। अब हम आ जाते हैं बॉक्स पे। तो कुछ एसेसरीज हमारे बॉक्स में आती है जो हमें स्टैंड पर लगानी होती है। तो देखिए बॉक्स को कुछ इस तरीके से ओपन करना है। मैं डायरेक्ट इसे काट लेता हूँ, कैंची की मदद से मैंने डायरेक्ट इसे काट लिया।
और इसकी सील ओपन करता हूँ। तो इस तरीके से मैंने इसकी सील ओपन कर ली। इसमें कुछ इस तरीके के लॉक है, तो हमने काफ़ी अच्छी तरीके से इसकी सील ब्रेक करके मशीन को ओपन कर लिया। एक पुस्टा मिला है, पुस्टे को हम रखते हैं साइड में और इसमें एक बॉक्स है। तो ये बॉक्स के अंदर हमें इस मशीन की कुछ एसेसरीज़ मिलेगी जो हमें इस पटले पे लगानी है। तो देखिए हम इसे ओपन कर लेते हैं इस तरीके से। इसके अंदर हमें देखिए सारी एसेसरीज़ मिल जाती है। सबसे पहले हमें मिलता है ये हमारा स्टैंड जिसमें हम रील लगाएंगे, तो इसे हम रखते हैं साइड में। इसमें पूरी रील वगैरह हम लगा सकते हैं, तो इसे हम फटाक से रख देते हैं साइड में। और हमें बॉक्स में इस तरीके से मशीन का कवर मिलता है जो कि पन्नी का होता है और ये कवर काफ़ी अच्छी क्वालिटी में है, तो इसे भी हम रख लेते हैं साइड में। और हमें इस तरीके से बुक मिलती है जिसमें मशीन के बारे में पूरी नॉलेज दी गई है और ये बुक में पूरा जापानीज़ में लिखा हुआ है। तो ये जापानीज़ मशीन है, इसलिए हमें इसे भी रखना पड़ेगा साइड में। और देखिए क्योंकि हमें तो पढ़ना आता नहीं है, तो पहले नंबर पे हमें ये चीज़ मिल जाती है और हमें रेगुलेटर मिल जाता है और ये हमारा पैर से दाब को उठाने वाला, मतलब घोड़े को उठाने वाली चीज़, तो हम इसे निकाल लेते हैं। ये सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। और जैसा कि आप रेगुलेटर को देख रहे हैं, रेगुलेटर हमें कुछ इस तरीके से लगाना है। यहाँ से हमें चार उंगली का गैप रखना है और रेगुलेटर को कुछ इस तरीके से रख देते हैं। अब हम क्या करेंगे, मार्कर की मदद से इसमें निशान लगा लेंगे। जिस इसमें बड़ी अच्छी तरीके से होल दिए रहते हैं, तो इन होलों में हम मार्कर की मदद से निशान लगा लेंगे और ड्रिल की मशीन मशीन की मदद से इसमें होल कर लेंगे। तो ले लेता हूँ मैं ड्रिल की मशीन और इसमें ड्रिल से होल कर देता हूँ। होल हमें छोटे-छोटे करना है, अंदर तक के नहीं घुसाना है। पटले की क्वालिटी बहुत अच्छी है और एकदम फिनिशिंग वाली है। तो ये जापानीज़ मशीन का एक क्वालिटी मुझे बहुत पसंद आई कि इसका जो पटला है बहुत अच्छा है और क्वालिटी वाला पटला है। तो देखिए इस तरीके के पैकेट में कुछ नट्स आ जाते हैं। तो ये जो नट है हमें इस तरीके से इसके रेगुलेटर में लगाना है। तो यह मशीन में हम यह नट लगा देते हैं और रेगुलेटर को पैक कर देते हैं। और साथ में इसमें फाइबर क्लिप भी है वायर को लगाने के लिए। तो हम इसमें अच्छी तरीके से नट लगा देते हैं, देखिए इस तरीके से। और मैं सारे नटों को ठोक के नहीं पैक करूँगा क्योंकि ये भी बहुत नरम हिस्सा होता है, मतलब गलती से इधर उधर लग जाए तो ये टूट जाएगा, इसलिए मैं टीप आने की मदद से इसे पैक करूँगा। तो चलिए मैं इसे फटाक से पैक कर लेता हूँ। जैसा कि मैंने आधे से ज़्यादा नट टाइट कर लिए हैं, अब मैं टीप आने की मदद से इसे भी टाइट कर लेता हूँ।
तो टी पाने की मदद से ये कुछ इस तरीके से टाइट होता है। इस कारण से मैंने आखिरी नट आपको दिखाने के लिए रखा था कि यह नट इस तरीके से टी पाने की मदद से काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट हो जाता है। तो देखिए हमने इसे काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट कर लिया है और काफ़ी मजबूत यह रेगुलेटर टाइट हुआ है। तो चलिए हम इसमें अब फिक्स करेंगे पट्टी। तो पट्टी किस तरीके से फिक्स करनी है मैं आपको वो बताता हूँ। तो देखिए ये जो पट्टी आपको दिख रही है इसे हमें कैसे फिक्स करना है मैं आपको बताता हूँ। इस चीज़ को आप खोल लीजिएगा, आपको इसमें 10 नंबर का पाना लगेगा। तो 10 नंबर के पाने से ये नट बिल्कुल आसानी से खुल जाएगा। तो देखिए कितनी आसानी से ये नट खुल जाता है और आप इन दोनों रॉडों को अलग कर लेंगे। देखिए ऐसे आपको इन दोनों रॉडों को अलग कर लेना है। एक रॉड हमारी रेगुलेटर में लगेगी और दूसरी रॉड हमारी फुट पैडल में लगेगी। तो रेगुलेटर में कुछ इस तरीके से ये रॉड लगती है। एक नट अंदर ही आना चाहिए और दूसरा नट इसमें इस तरीके से लग जाना चाहिए।
तो दोस्तों देखिए हमने इस तरीके से इस नट को पैक कर लिया है और हम इसे पानी की मदद से अच्छी तरीके से टाइट करेंगे। इसमें भी हमें 10 नंबर का पाना लगेगा तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये 10 नंबर का पाना इसमें लग जाता है। आप 10-11 नंबर का पाना ले लीजिए, वह इसमें बहुत आसानी से लग जाता है। तो देखिए किस तरीके से मैंने इसे टाइट किया है, आप भी इस तरीके से टाइट कर सकते हैं। और इस रॉड को इस तरीके से हम मिला देंगे और ये वाला हिस्सा हम फुट पैडल पे लगाएंगे। इसे भी हमें उसी तरीके से टाइट करना है जिस तरीके से हमने रेगुलेटर में टाइट किया था। तो देखिए हम इस तरीके से इसे भी टाइट कर रहे हैं। इसे टाइट करना बिल्कुल इजी होता है, कोई ज़्यादा मेहनत का काम नहीं होता है। बस स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो करते चलेंगे तो बहुत ही आसानी से आप इसे टाइट करेंगे। अब देखिए इसमें जो ये क्लिप थी इन दोनों रॉडों को जोड़ने के काम में आएगी। आप इन्हें इस तरीके से सेट कर लीजिए। आपको जिस तरीके से पायदान की पोजीशन चाहिए तो आप उस तरीके से इसे रख सकते हैं। मैंने नॉर्मल पोजीशन में इसे रखा है तो मैंने इस तरीके से इसे टाइट कर लिया है। तो ये काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट हो जाता है। तो देखिए हमने इसे काफ़ी अच्छी तरीके से फिक्स कर लिया है। अब हम इस स्टैंड को सीधा कर लेते हैं। तो फटाक से हम इसे सीधा कर लेते हैं और बॉक्स की तरफ चलते हैं। तो बॉक्स में देखिए आपको इस तरीके से ऑयल टैंक मिल जाता है और हमें साथ में इस तरीके से ये मिल जाता है, इसे हम अलग रख देते हैं। हमें अब ज़रूरत पड़ेगी इस रबर क्लिप की। और ये रहा हमारा पावर केबल, ये साथ में कुछ टूल्स, ये पेंचकस और ये हमारे ऑयल का डब्बा और ये एरर की पूरी लिस्ट। तो हम इन सारी चीज़ों को उसमें ही पड़े रहने देते हैं, मेन मेन चीज़ निकाल लेते हैं। और ये हमारे पैर से घोड़े को ऊपर करते हैं, ये वाली चीज़ है।
इसे भी हमें 10-11 नंबर के पाने से खोलना है और थोड़ा सा नीचे करके टाइट कर देना है। और देखिए यहाँ पर जब हम फिक्स करेंगे तो हमें ये 14 नंबर के पाने से करना पड़ेगा। तो रिंग पाने को हम ले लेते हैं और इसे खोल कर टाइट कर लेते हैं, क्योंकि इसमें यह चीज़ हम फिक्स कर देते हैं। तो काफ़ी अच्छी तरीके से हमने इसे फिक्स कर दिया। और ये जो हमारा ऑयल टैंक है उसे कुछ इस तरीके से हमारी साइड रखना पड़ता है। तो बड़ी ही आसानी से हम इसे रख देते हैं। एक बार टेस्ट कर लेते हैं ये बराबर फिक्स रख रहा है कि नहीं। काफ़ी अच्छी तरीके से रख रहा है। अब हमें इसमें लगाना है रबर क्लिप। तो देखिए रबर क्लिप ये जो छोटे वाले हैं आपको पीछे के साइड लगाने हैं इस तरीके से, और जो हमारे ये जो बड़े वाले रबर क्लिप आते हैं तो ये रबर क्लिप हमें आगे के तरफ लगाने हैं। तो हम इस तरीके से क्लिप लगा देते हैं और इसे ऑयल टैंक को बढ़िया तरीके से फिक्स कर देते हैं। और देखिए ये हमारा ऑयल टैंक काफ़ी अच्छी तरीके से फिक्स हो जाता है। अब हम आते हैं बॉक्स पे। तो देखिए बॉक्स की ये सारी चीज़ें हमें अभी ज़रूरत नहीं है। ये पावर केबल है, अभी हमें इन सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। ऑयल का डब्बा कुछ इस तरीके से था, इसमें इतना ऑयल आता है तो ऑयल की ज़रूरत पड़ेगी, पेचकस की ज़रूरत नहीं है। और देखिए कुप्पी काफ़ी अच्छी आई है, क्वालिटी अच्छी लग रही है, जापानी से तो क्वालिटी अच्छी ही देंगे। और इसमें हमारे पूरे औजार रखे हुए हैं, सुई, बॉबिन वगैरह सारी चीज़ें उसमें आई है। अब हम मशीन को करते हैं ओपन। तो देखिए मशीन को कुछ इस तरीके से पैकिंग में आता है। तो हम नीचे से बॉक्स को कट करेंगे और फिर मशीन को निकालेंगे। तो हमने बॉक्स को नीचे से कट कर लिया है। अब देखिए हम बॉक्स को सीधे के सीधे ऐसे निकाल लेते हैं। तो ये हमने बॉक्स निकाल लिया। अब हम आपको मशीन का फर्स्ट लुक दिखाते हैं जो कि बहुत ही गजब है। तो देखिए ये रहा डायसन मशीन का बहुत प्यारा लुक, जो कि हमारी जापानीज कंपनी की मशीन है। daisen japan की बहुत ही बढ़िया कंपनी है, तो उस कंपनी की ये मशीन है। दिखने में भी काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी है और काफ़ी सुंदर यह मशीन दिखती है। तो जैसा आप देख रहे हैं इसमें बिल कुछ इस तरीके से आया है और ये मशीन काफ़ी ज़्यादा हैवी है और वेटेड मशीन है। तो हम उसे इस तरीके से उठाएंगे और सीधे मशीन पे इस तरीके से फिक्स कर देंगे। अब हम हमारे स्टील के क्लिप कुछ इस तरीके से यहाँ पर फिक्स कर देंगे। तो देखिए इसे फिक्स इस तरीके से करना है, मशीन को थोड़ा सा उठाना है और इस तरीके से फिक्स कर देना है।
दूसरे साइड भी हम इसी तरीके से फिक्स कर देंगे। जो छेद वाला हिस्सा होता है इन क्लिपों को उसे नीचे रखेंगे और इस तरीके से इन्हें बढ़िया सा फिक्स कर देंगे। तो मशीन कुछ इस तरीके से बैक में दिखती है। फ्रंट लुक इसका काफ़ी प्यारा है, बहुत ही सुंदर ये मशीन दिखती है और यह जापानीज मशीन है तो इसका लुक थोड़ा सा जापान टाइप का दिख रहा है, लंबा सा और सुंदर सा। तो यह जापानीज मशीन काफ़ी अच्छी है। तो daisen japan की मशीन है। तो देखिए कितनी सुंदर यह मशीन है, बहुत ही सुंदर। इसकी क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। अब हम देखेंगे कि ये मशीन कैसी चलती है। तो हम इसमें सारा पावर केबल वगैरह लगा देते हैं और देखते हैं इस पोटली में क्या-क्या आया। तो देखिए सबसे पहले इस पोटली में बॉबिन आई है कुछ इस तरीके से। तो हम इसमें से निकाल लेते हैं मैग्नेट, जो कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और ये हमारे खीले थे तो हमने इसका यूज़ कर लिया है क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी खीले पड़े थे तो हमने वो लगा लिए हैं। तो हम इसे वापस अंदर रख लेते हैं बॉबिन के साथ में। तो हम इसे बॉबिन के साथ में रख लेते हैं इस पाउच के अंदर। तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें आ जाते हैं। कुछ नट भी इसके साथ में। मैग्नेट को हम इस तरीके से साइड में निकाल लेते हैं और हमारे साथ हमारी मशीन के साथ एलन की भी मिलती है हमें तीन। और यह सुई मिलती है जो डिटेक कंपनी की है। सुई कैसी है, अच्छी ही होगी। हम इसे भी रख देते हैं क्योंकि जापानीज मशीन है तो इसमें डिटेक्ट चलता होगा। चाइना की मशीनों में ऑर्गन की या फिर दूसरी कंपनियों की सुई आती है साथ में। तो ये जो हमारी टोटी है ये इस जगह पे फिक्स होगी इस तरीके से। अब हम मशीन को इस तरीके से उठा लेते हैं, देखिए। और ये जो चीज़ है हम यहाँ पर लगा देते हैं जिससे कि हमारा घोड़ा उठेगा और मैग्नेट को नट के ऊपर कुछ इस तरीके से लगा देते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी तरीके से फिक्स हो जाता है। अभी हम इसमें ऑयल नहीं डालेंगे और इसका नंबर कुछ इस तरीके से है और इस मशीन का नंबर इस तरीके से है और यह machine Daisen D S R one machine है और यह मशीन जापानीज मशीन है और यह बहुत ही सुंदर मशीन है। तो देखिए ये नंबर था और ये मशीन का हैंडसेट था। अब हम इसे रख लेते हैं बराबर जैसे ये रखती है और इसमें देते हैं पावर। तो देखिए हम इसे इस तरीके से वापस इसकी पोजीशन में रख लेते हैं। तो हमने मशीन को इस तरीके से बराबर रख ली है। अब हम इसमें देते हैं पावर और इस केबल को कनेक्ट करते हैं। तो देखिए केबल कुछ इस तरीके से दिखती है हमें। देखिए ध्यान से देखिए, ये जो चीज़ है इसे आपको ऐसे रखना है और इसमें एक ऐसा बना हुआ है लॉक टाइप का, तो आपको इस तरीके से केबल को लगाना है और इस बटन टाइप के नट से आपको पैक कर देना है। और जो ये हमारा रेगुलेटर की पिन है उसे इस तरीके से यहाँ पर फिक्स करना है। तो ये बड़ी ही आसानी से फिक्स हो जाती है। तो देखिए हमने कितनी आसानी से इसे फिक्स कर ली है।
अब हम इस मशीन को देते हैं डायरेक्ट इलेक्ट्रिक पावर। तो दोस्तों आ जाते हैं हम मशीन के फ्रंट पे और बटन दबाते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से ऑन होती है। देखिए हमने बटन दबाया और इसका लुक कुछ इस तरीके से दिखता है, जो कि बहुत ही सुंदर दिखता है। और यह टेक्नोलॉजी जापानीज है, तो जापानीज टेक्नोलॉजी काफ़ी अच्छी होती है। इंडिया में जापानीज टेक्नोलॉजी की काफ़ी ज़्यादा डिमांड होती है और इस पर ट्रस्ट भी होता है। तो ये मशीन काफ़ी अच्छी है। और देखिए हमारे जो रील स्टैंड है वो हम कुछ इस तरीके से लगाएंगे। तो रील स्टैंड लगाना बहुत इजी होता है, ये तो आपको आता ही होगा। तो मैं इसे फटाफट लगा लेता हूँ रील स्टैंड को और फटाक से फिक्स कर देता हूँ। तो रील स्टैंड कुछ इस तरीके से आता है और इसे फिक्स करना एकदम इजी होता है। अगर आपको ये नहीं आता है तो आप मुझे बताइए, मैं आपको लगाना बता दूंगा, वो भी बड़ी आसानी से। और साथ में ये मशीन कुछ इस तरीके से दिखती है। तो हमने इसको दे दिया है पावर और बटन भी कर दिया है ऑन। तो देखिए इस तरीके से हम इसमें धागा डाल देते हैं, जैसा कि हम हर इंडस्ट्रियल मशीन में धागा डालते हैं। अब हम इस पे सिलाई लगाकर देखते हैं, जो कि हमारा मेन काम होता है। तो सिलाई काफ़ी अच्छी आती है और सुंदर सिलाई आ रही है। मुझे इससे यही उम्मीद थी, क्योंकि ये जापानीज मशीन थी, कि ये बहुत ही सुंदर सिलाई लगाएगी। तो डायसन कंपनी बहुत ही सुंदर मशीन बना रही है, जिसके टिप काफ़ी ज़्यादा अच्छे आते हैं। और इसमें लाइट का जो मोड दिया गया है वो सिंगल मोड दिया गया है। अगर डबल मोड देते तो ज़्यादा अच्छा होता। इसमें सिंगल मोड है, चलो कोई नहीं, पर अच्छी लाइट दे देता है। और इसमें जो बटन दिया गया है उससे हम सिर्फ एक ही टिप लगा सकते हैं, बार-बार टिप नहीं लगा सकते हैं। आगे सेटिंग में होगा तो वो हम जानेंगे, क्योंकि इसकी आगे और भी वीडियो बनेगी। अभी ये सिर्फ पैकिंग की और फिटिंग की वीडियो थी, बाकी इसकी मेन वीडियो आपको नेक्स्ट पार्ट में देखने मिलेगी। तो देखिए इस तरीके से ये सिलाई लगाता है, जो कि सिलाई के टिप बहुत ही अच्छे आते हैं। हमने टेस्टिंग के लिए थोड़ी सी सिलाई करके देखी है और ये उस पर खरी उतरी है और बहुत सुंदर सिलाई लगाई है। मशीन का लुक भी काफ़ी सुंदर है और दिखने में प्रीमियम क्वालिटी प्रोवाइड कराती है डायसन। और इसका जो पैंट फिनिशिंग है वो सारी चीज़ें बहुत ही अच्छी है। जैसे कि जैक में पैंट निकल जाता है, उस तरीके से इसमें से पैंट नहीं निकलेगा। तो हम इसे नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कि इसमें क्या-क्या हो सकता है और ये किस तरीके से किस-किस कपड़े पे चल जाती है।
तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और साथ में ये डायसन कंपनी की मशीन भी पसंद आई होगी। ये मशीन काफ़ी अच्छी है और कैसी चलती है ये आपने देख ही लिया है। इसकी जो मेन वीडियो आएगी इसके नेक्स्ट पार्ट में आएगी, आपको समझ में आएगा कि ये मशीन किस तरीके से चलती है। अभी सिर्फ हमने इसे यूज़ किया है और इंस्टॉल किया है, तो इस तरीके से ये सिलाई दे देती है।
और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब इसी तरीके की जानकारी के लिए। और साथ ही साथ आपका कमेंट्स करना बहुत ज़रूरी है, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए। दोस्तों, इसका दूसरा पार्ट भी जल्दी आएगा, तो नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें, क्योंकि आपको उसमें पता चलेगा कि ये मशीन है कैसी और चलती कितनी प्रीमियम है और इसके अंदर सिलाई किस किस प्रकार की हो जाती है। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।